तो मैंने जो वीडियो डाली ना अभी रिसेंट, उस पे तो भाई साहब लोगों ने क्या गदर ही मचा दिया कमेंट कर करके कि FEITZ को भी देखो, FEITZ को भी देखो। और काफी लोगों का तो ये भी कहना था कि FEITZ काफी ज्यादा बेटर है Fatih Gaming से। तो मैंने FEITZ का गेम प्ले बहुत ज्यादा डेप्थ में जाकर देखा और बहुत इंटरेस्टिंग चीजें मुझे पता चली। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकवास के। इनकी एक बहुत बड़ी टेक्निक है एफपीपी स्विच करके लेफ्ट साइड में जंप मारने की, स्पेशली जब स्टेयर्स होती हैं जहां से रश करने वाला होता है एनिमी। ऐसे केसेस में ये एक शॉट मार के लालच देते हैं, फिर भागने की एक्टिंग करते हैं और वापस पलट के एफपीपी स्विच करके मार देते हैं, कुछ ऐसे। और ये इस तरीके की टेक्निक केवल स्टेयर्स में ही नहीं, ये जब भी लेफ्ट साइड से फाइट लेते हैं मोस्ट ऑफ the cases में ये एफपीपी स्विच करके मारते हैं, क्योंकि सिंपल सा रीजन होता है राइट साइड से टीपीपी लेके मारना आसान होता है, लेफ्ट साइड से आपकी गन पहले नहीं निकलती है, आपका शोल्डर पहले निकलता है और गन आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और अगर लेफ्ट साइड से इतनी क्लोज रेंज में आप फाइट लेने के लिए घुस रहे हो तो आपकी बॉडी पहले आपके क्रॉस हेयर को कवर कर लेगी, आप सही से देख नहीं पाओगे। और जब एफपीपी स्विच कर लोगे तो इतना क्लियरली आपको बंदा दिखेगा कि आप लेफ्ट साइड से ऐसे घुस के रश करके मार भी सकते हो। और FEITZ का गेम प्ले देखकर आपको बहुत क्लियरली ये चीज समझ में आ जाएगी, ये पैटर्न आपको बहुत ज्यादा बार देखने को मिलेगा। और जरूरी नहीं है स्टेयर्स वाला केस आप बूट कैंप में ही अप्लाई करके देखो, ये चीज आप पोचिंकी की स्टेयर्स में भी ट्राई कर सकते हो। और FEITZ से बेटर क्या एग्जाम्पल होगा यार इस चीज के लिए। अभी जस्ट इन्होंने फायर किया, अब इसके बाद सीधा ये जंप लगा देंगे, लेकिन जो एनिमी होगा वो एक्सपेक्ट कर रहा होगा पलट के मारने के लिए ऊपर। वो बंदा एक गोली तक नहीं मार पाया, क्योंकि ऐसे केसेस में अगर आप भी रश करते हो तो आप भी एक्सपेक्ट करते हो बंदा ऊपर कहीं बैठ के कैम्प कर रहा होगा, वो आपके मुंह पे ही कूद के आपको मारने लग जाएगा, ये कोई भी एक्सपेक्ट नहीं करेगा। हालांकि यहाँ पे बंदे ने ऑलरेडी FEITZ को आते हुए देख लिया था, लेकिन उसके पास में डिसएडवांटेज रहेगा ही, क्योंकि उसको पलटना पड़ेगा, फिर एम लेके मारना शुरू करना पड़ेगा। और एफपीपी होने की वजह से आपको बहुत क्लियरली अपना क्रॉस हेयर भी दिखेगा, आपके शॉट्स भी इधर उधर नहीं अड़ेंगे, सीधा बंदे पे लगेंगे, आपके पास में बहुत अच्छा एडवांटेज रहेगा काउंटर अटैक करने का। और इसके बाद जब मैंने गेम प्ले को ऑब्जर्व करा ना FEITZ के, मैं लिटरली मेरे पास में शब्द ही नहीं बचे थे कुछ भी, क्योंकि सबसे पहले तो यार सिक्स फिंगर मास्टर कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, और अगर कोई बंदा उसको मास्टर कर ले तो भी FEITZ के लेवल पे पहुंच पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि बंदे के पास में कॉम्बिनेशन है एस ट्वेल्व के और विन नाइनटी फोर का। ऐसे में इसको हर जगह से गोलियां पड़ती हैं, केवल एक एचपी रह जाता है, चार बंदे रश करने आते हैं। ऐसे में तुम एक्सपेक्ट करोगे कि विन नाइनटी फोर का क्या ही यूज होगा। ऐसे प्रेशर वाले स्टेट में दो शॉट विन नाइनटी फोर के क्विक स्कोप वाले, और वो भी जस्ट कवर से निकलते ही शॉट लेना और दोबारा वापस आ जाना।
इस बंदे की यही क्लास है, जिस बंदे को नॉक कर दिया उसको फिनिश करने का ट्राई नहीं कर रहा है, बल्कि तीसरे बंदे को लालच देने लग गया हल्का सा राइट में आके, क्योंकि शॉटगन है, एक दो शॉट से ही काम हो जाएगा। हल्का सा राइट में आए, बंदा जैसे ही कवर से बाहर निकला, दो शॉट उसको चिपकाया और वापस कवर में आ गए। और वैसे जियो और एयरटेल के जमाने में सबके पास में अच्छा खासा डेटा अवेलेबल रहता है, चाहे वो मोबाइल डेटा हो या वाईफाई हो। तो सोचो अगर तुम उसी इंटरनेट को उधार पे दे दो और उसके बदले तुमको पैसे मिल जाए तो कितना सही रहेगा। ये काम आपके लिए पॉसिबल करता है हनी गेन। इसके लिए आपको बस अपना इंटरनेट उधार पे देना है और बदले में आपको कुछ इस तरह से पैसे मिल जाएंगे कि आप अपना मोबाइल का डीटीएच का रिचार्ज कर सको, नेटफ्लिक्स हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन भी अफोर्ड कर सको बिना घर से कुछ भी रुपया मांगे। सिंपल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां पे आप टच करोगे, वहां से ऐप डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल में या लैपटॉप में, और साइन अप के टाइम पे प्रोमो कोड में बस snehil डाल देना और आपको फ्री के पांच डॉलर मिल जाएंगे। हनीगेन आपकी बैंडविड्थ को यूटिलाइज करता है, ना कि आपके पर्सनल डेटा को, और आपको पैसा इसलिए मिलता है क्योंकि उस डेटा का यूज करके जो बिजनेसेस हैं आप उनकी हेल्प करते हो, जिससे उन्हें इन्फॉर्मेशन मिल सके किस तरीके की प्राइसेस चल रही हैं मार्केट में, या फिर उनका सामान कोई गलत तरीके से बेच रहा है या नहीं। तो इसमें डेटा सिक्योरिटी ब्रीच का भी कोई भी खतरा नहीं है। आपको पांच डॉलर तो सीधा मेरे प्रोमो कोड से ही मिल जाएंगे और इसके बाद कुछ आपके डॉलर्स और जब पूरे हो जाते हैं तो आप उसको सीधा पेपाल के थ्रू विड्रॉ भी कर सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करना, काफी सही अपॉर्चुनिटी है अर्निंग की। और ये इससे भी ज्यादा ऊटपटांग कॉम्बिनेशन के साथ में क्लचेस लगातार डालते रहते हैं, जिसकी वजह से और भी ज्यादा वो टफ बन जाते हैं क्लचेस। जैसे कि एक ओपन एरिया फाइट में एस ट्वेल्व के और एस के एस का कॉम्बिनेशन। सामने वाले बंदों ने चलती गाड़ी से दो बंदों को भी उतार दिया, तो उनका स्किल सेट भी ऐसा नहीं कहा जा सकता कि बेकार है।
Should only be one guy, right?
अब FEITZ के क्लचेस देखने के बाद मैंने जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ उनकी नोटिस करी वो थी उनकी एक्यूरेसी, क्योंकि ये बंदा कंसिस्टेंटली इतनी दूर ऊजी से रनिंग टारगेट पे रेड डॉट से इतनी तगड़ी एक्यूरेसी के साथ में लगातार नॉक्स पे नॉक्स देता है। जस्ट थोड़ा सा बारह तेरह गोलियों का स्प्रे मार रहा है और उसमें ही बंदे को नॉक कर दे रहा है। फिर उसी के टैप टैप मारता है, वो भी इतना एक्यूरेटली बंदे को फिनिश करता है। और ये सारे के सारे टारगेट सौ मीटर से ज्यादा की दूरी पर हैं। उसके बाद फिर से आयरन साइड से एम फोर की इतना ज्यादा एक्यूरेसी के साथ में स्प्रे मारता है, आठ गोली में बंदे को फिनिश कर देता है। और यही एक्यूरेसी अगर एक ऐसे प्लेयर को मिल जाती है जिसका सिक्स फिंगर का लेआउट है और उस लेआउट को उसने बहुत अच्छे से मास्टर कर रखा है, तो ये एक्यूरेसी एकदम प्रिसाइज मूवमेंट के साथ में कंबाइन हो जाएगी और लिटरली बंदा फोड़ेगा स्क्वाड्स को इस तरीके से।
इस बंदे का स्कोप खुलता है और बंदे पे शॉट चिपकते हैं, फिर स्कोप खुलता है, फिर बंदे पे शॉट चिपकते हैं। ये आता है कवर से निकलता है, हल्का सा शॉट चिपका के वापस अंदर चला जाता है, फिर दोबारा कवर से बाहर निकलता है, स्कोप खोलकर शॉट चिपकाता है, दोबारा से अंदर चला जाता है और सामने से एक बंदा गोली तक नहीं मार पाता है। और ये भी कोई टेक्निक नहीं है जिसको आप डिकोड कर सको, ये प्योर स्किल है। और ये स्किल इतनी ज़्यादा इंप्रेसिव है कि इसी चीज़ का यूज़ करते हुए ये बंदा लगातार आठ मिनट से ज़्यादा लंबी लंबी वीडियोस डालता है जिसमें ऐसे क्लचेस भरे पड़े होते हैं। क्योंकि सिक्स फिंगर का लेआउट इसने इतने अच्छे से मास्टर कर रखा है कि इसके लिए क्राउच से अनक्राउच करना और फिर स्कोप खोल के मारना और दोबारा स्कोप बंद कर लेना बहुत ज़्यादा आसान है। अब ये वाले क्लच के अंदर ऊपर इस बंदे को नॉक कर देते हैं और नीचे वाले बंदों को रोकने के लिए सबसे पहले ये मौली करते हैं। अब ये मौली करने के बाद ये नेड करना शुरू करते हैं, जिससे कि इंश्योर हो जाता है कि नीचे से कोई इनके ऊपर रश ना कर सके नेड करते टाइम। तो पहले उन्होंने मौली फेंक के उनका रास्ता रोका और जैसे ही मौली खत्म होने वाली थी वैसे ही दूसरा नेड भी उसी जगह पे कर दिया, क्योंकि ऐसा बहुत बार होता है जैसे ही मौली का फायर खत्म होता है वैसे ही लोग तुरंत रश करते हैं। तो इस चीज़ के लिए भी ये प्रिपेयर थे। हालांकि इनको यहाँ पे नॉक नहीं मिले, लेकिन इनका मैं आपको गेम सेंस दिखाना चाहता हूँ कितना अच्छे तरीके से ये सोचते हैं प्रेशर सिचुएशन के अंदर भी। और ये नेट्स डॉज करने के बाद में, क्योंकि इनके कंट्रोल पे मास्टरी इतनी ज़्यादा है, तो आप देख सकते हो कितने स्मूथ तरीके से प्री फायर रखते हैं, क्राउच करके फायर करते हैं, पीक करके, और वापस बिना डैमेज कोई खाए वापस अंदर भी आ जाते हैं। ये बंदा इतना ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है ना कि अपने आप को इतनी खतरनाक सिचुएशंस में डाल देगा कि तुम समझ ही नहीं पाओगे कि कैसे यहाँ से क्लच करेगा। स्पेशली इन्होंने जब ये वाला क्लच करा ना, ये खत्म होने के बाद मेरा मुंह खुला का खुला रह गया था।
Watch out!
ये देखने के बाद मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो गया था कि क्लच कैसे करेंगे यहाँ पे, क्योंकि तुम्हारे पास में एक पेड़ का कवर है और तुमने पूरी एक बंदों से भरी हुई गाड़ी से पंगा ले लिया है। और ये गेम प्ले लेकिन FEITZ का है, तो भाई अगले ही सेकंड मैंने ये देख लिया। अब तुम सबको पता है यहाँ से क्या होने वाला है। अब देखो जैसे ही देखा कि राइट वाला बंदा थोड़ा सा राइट से एंगल बनाने वाला है, वैसे ही राइट से पीक कर दी कवर से नीचे आके। सामने से तीन बंदे ओपन से रश कर रहे थे, फिर भी टोटल एक गोली खाई उनसे। और तभी एक और गाड़ी आ जाती है। आप कॉन्फिडेंस देखो, राइट साइड से बंदे को मारा, फिर लेफ्ट साइड से बंदे को हल्का सा डैमेज दिया और तुरंत राइट साइड में देखने लग गए। मतलब इनको बहुत अच्छे से पता था कि इतने से ही डैमेज देने पे बंदा मर जाएगा। मतलब कितनी ज़्यादा इस मूवमेंट की इन्होंने प्रैक्टिस करी होगी, जिसकी वजह से ये एक्यूरेसी इनकी निकल के आती है। अभी जस्ट लेफ्ट साइड से बंदे का फुट साउंड आया कि वो अंदर घुस रहा है घर में। तो अब ये लेफ्ट साइड से फाइट किस तरीके से लेते हैं आप सब जानते हैं। एक सेकंड का भी वेट नहीं किया यहाँ पे कि बंदा आएगा और मार देंगे, नहीं, खुद ही उसके ऊपर चढ़ गए एफपीपी स्विच करके और सीधा हेडशॉट चिपका दिया डीबीएस का।
अभी लेफ्ट साइड से बंदे के आने की आवाज़ आई तो नॉक वाले एनिमी पे दो तीन गोली चलाई और तुरंत लेफ्ट साइड में देखने लग गए, जिससे कि शायद वो बेट में फंस के मारने की कोशिश करे। ये छोटी छोटी टेक्निक्स हैं जो आप नॉर्मली मिस कर देते हो क्योंकि इनमें फंस के बंदे नॉक नहीं होते, लेकिन अपने आप इनका Game sense दिखाती हैं ये चीज़ें कि कितना दिमाग लगाते हैं ये।
Thank you.
यहाँ पे बंदा साइड में निकल गया तो खड़े रहे, बेट करने का फिर से ट्राई करा, बंदा उसमें नहीं फंसा तो तुरंत मौली निकाली और तुरंत गन स्विच करके बंदे को मार भी दिया और तुरंत पलट के पीछे वाले बंदे से फाइट लेने लग गए। अब देखो, अगर हम यहाँ पे FEITZ और Fatih Gaming दोनों का कंपैरिजन करें तो दोनों के चैनल पे कंटेंट डालने का स्टाइल जो है वो डिफरेंट है। Fatih Gaming अपने हाई किल गेम प्ले के लिए जाने जाते हैं और वो पूरा पूरा गेम प्ले डालते हैं जिसमें स्टार्टिंग से लेके एंड तक आपको जितने भी क्लचेस होते हैं, जितने भी शॉट्स होते हैं, सब कुछ दिखाया जाता है। जबकि FEITZ के वीडियो में अलग अलग मैचेस के अलग अलग क्लचेस का कंपाइलेशन हमें देखने को मिलता है। एक तरीके से FEITZ के चैनल पे रॉ मोन्टाजेस आती हैं अलग अलग क्लचेस की, जबकि Fatih के चैनल पे फुल गेम प्लेज होते हैं। एक पूरा गेम प्ले अगर आप अपलोड करने जा रहे हो तो आपके पास में फ्रीडम नहीं होती है कि कौन से बंदों को दिखाना है, कौन से बंदों को नहीं दिखाना। अगर आपने तीस किल किए और तीस में से दस थोड़े से लो लेवल के बंदे थे तो लोगों को देखकर ये लगेगा कि आप लो लेवल पे, लो टीयर पे खेलते हो और उन बंदों को मारते हो। जबकि अगर आप क्लचेस डाल रहे हो तो आपको पता है कौन सा क्लच आपको दिखाना है, कौन सा नहीं दिखाना है, वो आपके पास में फ्रीडम रहती है। तो I really don't think कि हमें ऐसे किसी भी प्लेयर्स को जज करना चाहिए या कंपेयर करना चाहिए अगर वो अलग अलग स्टाइल का कॉन्टेंट डाल रहे हैं। और आप अपने थॉट्स भी मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में, मैं ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स को रिप्लाई करने का ट्राई करूंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।